आप देखने हैं बड़ा सवाल नमस्कार मैं हूँ अजे खुमार आज का बड़ा सवाल न्यू इंडिया के सपने को क्या सरकार की नई टीम साकार कर पाएगी न्यू इंडिया क्योंकि प्रधामतर नई नमोदी ने अपने तमाम चर्चाओं में इस बात का काफी जिक्र किया था कि अभी यह नया देश है नया हिंडुस्तान है इस नए हिंडुस्तान को क्या अब एक नई दिशा नए मंतर मंडल से मिलकी दिखेगी गिरह मंतराले रच्छा मंत्राले में बदलाव के संकेत क्या हैं आई इस पर करते हैं एक विस्तित चर्चा लेकिन उसे पहले आपको दिखाएं कि अब से थोड़ी देर बाद प्रदामतरी नायनिद्र मोदी की पहली कैबिनेट बैठक होने जानी है मोदी 0.0 की जी हाँ ये मोदी 2.0 का नया कैबिनेट बैठक का एक नया खाका सामने आता दिखाई देगा जो बताएगा कि किस तरीके से एक नई सरकार आगे बढ़कर एक नई विवस्ता को अंजाम दे रही है इससे पहले कि अपने तमा मेहमान का तारुफा आपसे कराएं हमारे समधाता रवी इस वक्त माई साथ मुझूद है रवी कैबिनेट की पहली बैठक होने वाली है और इस बैठक के आधार पर क्या ये माना जाए कि पांच साल का खाका और सरकार की क्राथमिक्ताएं सामने ह होंगी या दरसल सौ दिन के कारे काम पर जादा जोर होता दिखाई देगा अजय जय अपसे कुछी देर बाद मोधी कैबिनेट की ये पहली बैठक होने वाली है इस वक्त हम विजय चौक पर मौझूद है और साउथ ब्लाक में ये बैठक होने वाली है जानकारी ये मिली है कि अभी बहुत सारे ऐसे कैबिनेट मंतरी है जिनोंने अपना पदभार गरहन नहीं किया है इसलिए कैबिनेट का जो आधिकारिक एजंडा है वो सब के पास नहीं आया है लेकिन जिन कैबिनेट मंतरियों से हमारी बात चीत हुई है उनका ये कहना है कि सरकार की प्राथमिक तरीका उसको ध्यान में रखते वे सौधिन का एजंडा क्या होगा और उस एजंडे को किस तरीके से अमल में लाए उसकी प्रक्रिया क्या होगी ये पहली बैटराण मंतरी अपने सभी सहयोगियों को बताएंगे साथ ही जनता को किस तरीके से confidence में लेना है और कभी ऐसा प्रतीत नहों कि सरकार जनता और पार्टी के बीच में कहीं सामंजस बिठता हुआ दिखाई नहीं दे रहा है इसलिए सरकार और पार्टी के बीच में भी संतुलन बनाने का पूरा प्रयास किया जाएगा और अब से कुछी देर बाद जो ये पहली कैबिनेट की बैठक होने वाली है ध्यान रहे कि 2014 की जो पहली कैबिनेट की बैठक हुई थी उसमें एक चौकानाई वाला फैसला मोदी गौर्वर्मेंट ने लिया था और उसमें साइटी का गठन किया था काले धन के खिलाब हो सकता है कि आज भी किसानों को लेकर किसी बड़े फैसलेक एलान मोदी कैबिनेट की पहली बैठक में किया जा सकता ऐसा सूत्र संके दे रहे हैं यानि कि कई बड़ी बाते हो सकती हैं और सबसे बड़े बात तो यह है कि सरकार अभी से ही अक्शन मोड में आती दिखाई दे रही है चाहिए चर्चा शुरू करते हैं डॉक्टर जफर इसलाम भरतनता पाठी से हमार साथ मौजूद हैं प्रफिसर कौशल मिश्रा जी हैं प्रफिसर अमन अगरवाल जी हमार साथ हैं विनोद अगनिहुत्री जी और इनके सिक्साब हमार साथ हैं अब सबका स्वागत है जफर इसलाम साहब सबसे जादा जिसकी उम्मीद थी वो ये कि भारतनता पाठी के अध्यक्ष अमिश शाह को कैबिनेट में जगे मिलेगी जगे तो मिली लेकिन उसके साथ ही ग्रह मंतरा ले जिसका संकेत क्या है कश्मीर पर टफ भारत का स्टैंड इसके साथ साथ महावाद के खिलाफ टफ स्टैंड पूरे देश में तमाम जाच एजिंसियों की हाथ मजबूत या यू कहें कि एक बहुत ही टफ इंडिया की इमिज सामने आती दिखाई देगी देखें ये सारी चीज़ें जो है मुझे लगता है आज नहीं करने चाहिए इसलिए के अभी तो उन्होंने सिर्फ अभार समाला है लेकिन आप इस चीज़ को जरूर आप समझते होंगे कि जितना आप जानते होंगे अभी शाजी को उनका पिछले कारेकाल देखे आप देखेंगे जिस तरह से बहुत अच्छा पिछले पांस सालों में काम हुआ जी नहीं जो किया उसको और उसमें निखार लेकर दरूर आएंगे अगले पांस साल में अगर मैं माली जी के फर्क करने की बात कहूं देखें राजना जी की बात कहें तो उन्होंने भी भरतंता पाटी के अधक्षे के पद्द पर वो रहे चुके हैं पाटी को चला चुके थे हैं लेकिन हमेंच लक्ष एक हैं इसलिए कि देश की सुरक्षा इंटर्नल सेकुरीटी और देश जो मजबूत बने। उनका भी यही लक्ष था, इनका भी ही लक्ष होगा और अलग तरीके से काम करते हैं। तो वो बिल्कुल तरीका अलग है, दोनों का काम करने का वो भी अद्देख्ष रहे, ये भी अद्देख्ष रहे, लेकिन मैं अतना दरूर कहना चाहूंगा कि बिलंदियों में पहुचाने का जो काम, जिस तरह से कोशिश करते हैं, एक प्लाइन बनाते हैं, उस प्लाइन को एक्जिक्यूट करने में कोई कसर नहीं चोड़ता है, जतनी भी मेहनत हो, जतनी भी कोशिश हो, जतनी भी रुसोर्से लगे, सब बैस्तवाल करके, लेकिन देख्ष रहे, जनता के हित्में, जैसा उना में ट्वीट करके में का, कि देशवासियों के हित्में और देश के हि कार उन तमाम ताकतों के खिलाफ का आम करती दिखाई देगी, जो आज भीतर ही भीतर देश को खोखला कर रहे हैं, खास करके कश्मीर पर उनका सपष्ट कहना था, कि धारा 370 का अचित्य अब हिंदुस्तान में रह नहीं गया है, सिंग साब मैं आप से समझा चाहता हूं कि का इन तमाम वजहों के वजए से प्रदामते नरेंद्र मोधी ने अमिट चाह को ये बड़ी जब्यदारी दिये, बड़ा अच्छा सवाल है अजय जी और खास करके तब जब राम माधों ने ये बात कही हो कि 370 का उचित्य नहीं रह गया है, ये क्लियर अब वो है कि कि किस है, उसमें गर्ब्मेंट पर होने की वजए से ये उसमें पुलिस का इस्तेबाल कर रही है, केरला में ये दिक्कत होई, आपने देखा किस तरह संग के लोगों को मारा गया, तो मुझे लगता है कि अमिट साहब एक स्ट्रॉंग लेडर है, मैसेस अच्छा कर देते हैं, तो अपनी बात को वो मासेज में कर ले जाए, अमिट शाह बहुत अच्छे, इस मामले में है, वो घूम घूम के इतना कहेंगे, इतना कुछ बोलेंगे, कि राइगा की बिल्कुल सही है, और 370 में, खासकर के 370 का जो सब्क्लास 3 है, उसका प्रोवाइज हो, इसके तहत आप न के इतिहासों में, ऐसा नहीं होता है, हर रोज कॉंस्ट्यूएंट एसेम्ली बना रहे है, तो जस्टिफिकेशन बिल्कुल है, 370 एबॉलिश होना चाहिए, तो उसी का जस्टिफिकेशन देने के लिए राजनात सिंग उतना एक्टिवली नहीं कर पाते, मंताब एनरजी है तो मुझे लगता है, इसी लिए होम मिनिस्ट्री उनको दिया गया है, और फिर डिफेंस की प्रॉबलम यह है कि यह काजल की कोठ्री है, इसमें जो भी जाता है, अगर कुछ करता है तो दाग लग जाती है, तो मुझे लगता है कि यह राजना सिंग को बहुत कुछ देखन पड़ेगा कि इस काजल की कोठी से डिकल के कैसे है, आपनी पाक इमिज को वो किस तरीके से बाहल रखें, विनो जी, अगर हम अमिच्छा जी के काम करने के तरीकों को देखें, जिस तरीके से वो गुजरात में भी जब M.O.S. थे और उसमें उनके पास ग्रहमत्राले ही थ उस वक्त उनका काम करने का तरीका, और आज जब पार्टी को उन्होंने किस तरीके से खड़ा करके एक अलग अस्तित्त दिया है, तो क्या हम यह माने कि अमिज शाह के जरीए दरसल प्रधामतरी नहींद मोदी यह संकेत देना चाहते हैं, कि उनका कैबिनेट जैसे अंग्र चर्चा भी तो मंतराले की मी थी, लेकिन वो इसलिए ग्रेह मंतराले, वो अलग बात है कि टेक्निकल डीजन से उनने राजना सिंग को नंबर डू कर दिया है, प्रधामतरी के विशेशा धिकार है, अपनी सरकार में किसी को भी नंबर दो पे रखने का नॉमिन नामित करने इंद्रागांदे केमिनेट में वाईबी चउभान, ये सारे नाम हैवी वेट के हैं, और मोधी केमिनेट की पहली में राजनात सिंग, तो ग्रेह मंतरी हमेशा जो है, ग्रेह मंतरी को लोग याद करते रहे हैं, और जो अभी का दावर नेता होता है, उसकी इक्षा ग्रेह म एक औरा बनता है नमबर एक दूसरी बात तरह हैंका दाट है उसना के उतक्रांगर्णान दुर संद्शके sırखहों पर श्यूरों के जगणार को अधिन हो और डिल्ली तीजोर्य मंत्री यस हुढ 거ína script है और अमिश्या चुकि ग्रेमंत्री लगातार मोदी जी के साथ रह चुके हैं गुजरात में तो वो उस मंत्रालय के काम का पूरा जानते हैं उसकी फंक्चिनिंग तो इस लिहाद से भी ग्रेमंत्री उनको बनाए गया है लेकिन जाफर असलाम साब अभी जो बंगाल के संद डेके बंगाल क्यों देश के किसी कोने में भी कोई ऐसी सरकार या कोई ऐसा वेकती जो के देश के कानून के विपृत और ऑटयकरेटिक तरह से अपनी अपनी भाशा सिर्फ चलाता हो और अपने तरह तरीके से बाकि लोगों को जो है किसी ना किसी तरह से अपने सरकार में रहते वे उसका गलत इस्तमाल करके अंटव Cambridge Elements और इस तरह की लोगों को तो उस पे कड़ी तरह से पेशाएंगे ये तो पक्की बात है देखिए वो आना भी चाहिए चाहिए पास वो मिनिस्टर नहीं है दोनों के सिंग सा उसकी तरफ से के दे रहेगा यह मैं इसलिए आप से जानना चाहता हूँ अगर कोई बाधा लेकर आता है और इस तरह के आड़ में आता है तो जाहिरे उसको सविधानिक तौर से उसको सक्ति से निप्टेंगे यह पक्की बात है चलिए अब जरा चर्चा और आगे वढ़ाते हैं डॉक्टर प्रफेसर कॉशल मिश्रा जी अगर मैं आप से कहूं कि आ मैं इस मंत्री मंडल को दूसरे तरह से देखना चाहता हूं यह मंत्री मंडल ड делеवर करने वाली मंंत्री मंडल है पिछले पांच वर्सों में नरंदर मोदी को देश की आंतरिक समस्याओं से रूबरू होना पड़ा है उनको समस्याओं का ज्यान हो अगया है अमिसाजी भारती जनता पार्टी के राष्टवी अध्यक्स उनको भी इन समस्याओं से रूबरू होना पड़ा इन समस्याओं का ग्यान हो गया ये मंत्री मंडल इस मंत्री मंडल का आकार इस तरह किया गया है कि नए भारत के निर्माल का सवाल है तो नए भारत का निर्माल कैसे होगा, नए भारत का निर्माल डेलिवर करने से होगा, जन सापेक्स सरकार और डेलिवर करने वाली सरकार के अधार पर होगा, तो यह जो मंत्री मंडल है, यह डेलिवर करने वाली मंत्री मंडल है, इसको आप इस तरह से नह देखे कि नमबर ट देखा होगा कि पिछले पांस वर्सों में उस तरह का कोई बहुत बड़ा आंदोलन नहीं हुआ जिसे रास्ट्री सुरक्षा को इंटर्नल सुरक्षा को खत्रा हो उस प्रिष्ट भूम पर अमिज साब को फाइनल टस्ट देने का जो अमिज शाह का प्रवित्ति है उनका व्य चीजें अभी भी जीवित हैं पुरसकार वापसी गैंग यह जो अहशुत्रा का पाइन लिंकिंग का सवाल इन सवालों को कैसे डील करें यह अमिज साहजी को इस आधार पर ले आए गया है और दोनों की जोड़ी गुजरात में हिट रही है वर्सों से गुजरात में जो दरशनुता का मामला अवाड वापसी मॉब लिंचिंग यह तमाम चीज़ें आएं जिसने की मोधी सरकार पर कई बार कई तरह के आशे खड़े करने की कोशिश की थी क्या अमिज शाह जी के नित्रत तुम्हें इस तरह की चीज़ों पर अब नकैल कसी जाएगी अले अजय जी एनालिस्ट को इंडिपेंटेट एनालिस्ट को जो जुमले पार पॉलिटिकल पार्टीस थ्रो करती हैं उससे नहीं होना चाहिए मुतासिर उधारण के लिए अगर हम यही प्रेमाइस ले लें किसाब एफिशियंसी क्राइटेरिया रही है तो मेरी समझ में नहीं आता है कि साध्वी निरंजना में कौन सी ऐसे सुरखाब के पर लगे थे और गिर्राज सिंग में लगे थे तो इसलिए यह लॉजिक नहीं चलता इसलिए चलता है कि निरंजना निशाद कम्यूनिटी की है महिला है और एक भगवा पहनती है लियाजा तीनों चीज़ नहीं है हाँ डिलीवर करना है ये बात बिल्कुल सही है और पांच साल में जो एसेस्मेंट हुआ है उसमें जैसी कि मा लिजे फ्लैक्शिप प्रोग्राम था मोदी का फसल बीमा योजना और आपको ताजूब होगा कि पिछले दो साल में जो जादा बहना चाहिए वो उल्ट कम होके 23% पे आके कवरेज रुख गया जबकि 50% होना था 18-19 में इसका जानते कारण क्या है इसका कारण ये है कि जो 10 राज लॉन परफार्मर थे उसमें 8 बीजे पी के थे और जो 4 राज बहुत अच्छा परफार्म किये फसल बीमा योजना में उसमें 3 कॉंग्रेस के थे तो आज जरूरत इसकी है कि अमित शाह या ये सारे लोग खास करके अग्रिकल्चर मिनिस्टर वो चीफ मिनिस्टर को फोर्स करें कि आप इने योजनाओं का सही इंप्लिमेंटेशन करेंगे आपने कह दिया कि फिसलों किसानों की आए दूनी करेंगे सिर्फ तीन साल आपक सक्सेशन प्लान भी है पालिटी के बीतर ये भी आप समझ लीजिए ये आपने बड़ा उद्दा छेड़ दिया मैं इस पर बहस करने वाला था लेकिन ब्रेक के बाद इसलिए मैं अभी सही कह रहा हूं जाफर इसलाम साब आपसे पर हम सवाल पूचेंगे लेकिन प्रफिस इताले बनाया है और जो ग्राउंड वर्क होना था पिछले पांट साल में सरकार ने ग्राउंड वर्क कर दिया है अपने नीतियों के प्रती अपने प्रफिस के प्रती अब उसको इंप्लिमेंट करना फास स्पीट से इंप्लिमेंट करने की बात है और जो मंत्राले गठित किया गया है और हम इशा को भी जो आब बात करें इसको रिखते वे बीस चौबिस एजंडा को रखते में किया गया है कि हमें इसको करना चाहते हैं कि गरीबी हटा कम्लीटली हट जाए और आपको अशंका बड़ा अजीब लगेगा आग सुनके कि करीबन जो वर्ल्ड पावर्टी इंडेक्स के हिसाब से अब यह मारा जो रेट है 3.3% प्रतिशत जो है जी एब्जेक्ट पावर्टी में रह गया है और पावर्ट करके आज मैनुफैक्टरिंग नहीं तो नौकरिया नहीं है बेरोजगारी है बिलकुल ठीक कह रहे हैं है आप जो मैनुफैक्टरिंग सेक्टर जो द्वहत हुआ है पिछले जो बैंक समारे पी सीज़ के अंडर पिछले डेड़ साल तो पड़े रहे और जो बैंकोंने लोन बिल्कुल भी आगे नहीं दिया ताकि वो अपने की कंडिशन ठीक रहे, वो PCA से निकल सकें, तो इस वज़े से RBI गवर्नर को चेंज करना पड़ा सरकार को, अब वो लाई हैं, वो कोशिश कर रहे हैं कि ये जो मार्किट में सिच्वेशन है, वो इंप्रूफ करें, पैसा ज इतना खर्चा डिफेंस में हमें और करने की जुरूफ है, क्या स्ट्राटिजी की रिक्वाइम, वो सबसे बड़ा खर्चा होता है वित का, वो डिफेंस के प्रती होता है, जो सुरक्षा एक देश के माना जाता है, वो सबसे बड़ा मुद्दा तो यह है, कि अगर हम सरकार अब लेकर आईगी, क्योंकि अभी तक तो जो बजट सामने आया था, वो अंतरिम बजट था, अब पूर्ण बजट भी सरकार का सामने होगा, ऐसे में वित्त मंत्री जो की पहली बार एक महिला वित्त मंत्री बली है, उनके ओपर कितनी बड़ी जिम्मेदारी और सबसे बड़ा रक्षा मंत्राले का होता है, तो ये भी दिल्चस्प बात है कि जो रक्षा मंत्री थी, वहीं अब वित्त मंत्री हैं, तो उनको कमोबेश्ट जरूरत पूरी तरह से मालूम होगी कि किस तरह से बैलेंस करना है दरसल डिफेंस को और बाकी अन्यमदों को रक् पैसे की जो कि उनके फ्लैक्सी जो प्रोग्राम से उसमें दिये जा सके हैं और देश को आगे बहतर तरीके से वित्तिये फ्रंट पर बढ़ाया जा सके, इसके लिए पैसे जुटाया जा सके, तो ये सब कुछ इस बजट में लब बलूब आप देखने को मिले रहे हैं, पर आज पहली कैबिनिट की बैटक शुरू होने वाली है, प्रदामतरी कार्याले के बाहर की ये तस्वीरें आप देख रहे हैं, दिरेंद्र पुंडीर अमारे समय दाता इस वक्त में साथ मौझूद हैं, दिरेंद्र प्रदामतरी अपनी पहली कैबिनिट की बैटक आज ले रहे हैं नए सरकार की, ऐसे में प्राथ्मिक्ताएं कई हो सकती हैं, लेकिन अभी एक खबर आ रही थी कि शायद क्रशी शेत्र की एक बड़ी गोश्णा सामने आ सकती है, और क्या होने की उम्मीद बताई जा रही है, दिरेंद्र आप हमारे साथ हैं, ऐसा लगता है, द अगर क्रिशी शेत्र को लेकर एक बड़ी गोश्णा की बात सामने रखी जाती है, तो क्या यह माना जाए कि मोधी सरकार का फोकस बहुत बड़े पैमाने पर क्रिशी शेत्र में जो बड़ा असंतोश और उसके साथ-साथ जो तमाम तरह की दिक्कते हैं उसे लेकर होगा? आपका बढ़ रहा है, प्रोडक्टिविटी घट रही है, आपकी मुश्किल यह है कि गेहु भारत में इस समय पैदा हो रहा है 25 क्विंटल पर हेक्टेर, जबकि इंटरनेशनल लेवरेज 55 हेक्टेर का है, अमेरिका में 66 हेक्टेर पैदा होता है, तो आपको प्रोडक्टि दिया, तो यह उससे होगा नहीं, क्योंकि लगातार करज में रहे गाई किसान क्योंकि उसके उतपादन की लागत मिल रही रही है, या तो यह करें आप, दूसरा यह करें कि आपने DFI Dublin Farmers Income में heavy investment, जो कहा है दलवई कमीटी ने, 6,6,6,0,0 करोड का investment आपको करना होगा, क्या इस हालत में हैं हम, और वो करना होगा तो उसका nature क्या होगा, तो यह एक चीज़ क्रिसी में चलू कर सकते हैं, कि immediately, जो सीमान किसान है, लगुवा सीमान, जिसको एक हेक्टेर, दो हेक्टेर करें, उनके लिए कोई एक benefit immediately करें, ताकि वो agriculture पे थोड़ा मजबूती पापा, यह शायद हो सकता, इसके अलावत में, देरेंद, क्या इस तरह कि कोई संभावना हो सकती है, कि छोटे किसानों के लिए कोई बड़ा फैसला आज की पहली cabinet में, आद देखिए, चर् जो लोग हैं, उनके लिए पेंशन पर भी बात है, कि एक मुझ पेंशन देना, उस सब पर चर्चा होगी, और किसानों का छोटे किसानों का खास तोर से, उनके फायदे के लिए कोई स्कीम लाने के लिए बाची थी, अब देखना है कि किस तरह से, कैबनेट के बाद के वेसला लिया, वो बताती है, लेकिन ये सही बात है कि जिस तरह से, अमित्षा भी आए, वो मंत्राले में आने की बजाए, अभी सीधे मिटिंग में चले गए, बात ये ही है, बिल्कुल, अब दिने देख बात और बताईए, हम पहले से सुनते आ रहे थे कि चुनाओ खत के आखरी चरण से पहले ही, प्रधामतरी कार्याले की अगवाई में सौ दिनों के एजेंडे पर काम शुरू हो गया था, तो क्या ये माने की सत्ता समालने के साथ ही, पहरे मंत्रिमंडल के साथ ही, एजेंडा 100 काम शुरू हो जाएगा? एकदम पूरी तरह से हजेजी जब ये फेज में साफ होने लगा था, तब हम लोगों को अधिकारियों को जो से पहले, पहले तीन-चार फेज तक आपको अधिकारी छुट्टी के मूर में दिख रहे थे, लेकिन जैसे ही सिक्स फेज आया, वो तमाम लोग अपनी फाइले इखटे करने लेगे और सब तैयारिया शुरू हो गई, जैसे लग रहा था कि पूरी तरह से आते ही, पहले दिन से काम शुरू होगा, वो आपको जो जो मंतराले में आप देखेंगे मिटिंगों का दोर है, बाकाईदा, शपत ग्रेंड के लिए कुछ जगे आपको फोटो आएगा, इसे लेकर बहुत ज़्यादा लोगों को उमीद नहीं थी, इस लाटरल एंट्री का क्या मतलब निकाला जाए? देखे, प्रधान मंतरी कई बार लोगों को सर्प्राइज देते हैं और उसका जो अल्टिमेट अब्जेक्टिव जो रहता है कि जो बेस्ट प्रोडुक्टिव यूज जो है, उस आद्वी का, उस सिचुएशन का जो हो सके, इसके इस पे एस जैशेंकर जी के बारे में, उ कॉरण अफेर्स के बारे में उनकी महारत हासिल है, तो उन्हें इस जॉब के लिए चुना गया, बिल्कुल वो बहुत ही कॉंपिटेंट आदमी है, और प्रधान मंतरी के साथ जब उन्होंने काम किया, कई बार उनके साथ दौरा भी किया, तो उन्हें एसास हुआ प्रधा प्रधान मंतरी के साथ पिछले कुछ सालों में बिफोर रिटार्मेंट वो अपने आप में एक मिसाल है, बिल्कुल विनोजी, अब यहां पर सवाल यह उठता है कि अजीद दोवाल जो की नाश्वल सेकुरिटी एडवाइजर है, उनकी और एश जैशंकर की ट्यूनिंग, जब वो फॉर्ण सेक्रेटरी हुगा करते थे, बहुत जबरदस बताई जाती है, तो क्या यह वज़ाए रही होगी कि आज प्रधामतरी जी ने उन्हें इतने बड़े पत पर दिया है, और खास करके तब जबकि हमारे पास चुनोतियों का अंबार लगा पड़ा है, हमें ट्रेड के मामले पर अमेरिका से दोदो हाथ करने हैं, चीन के साथ लगतार ट्रेड के मामले पर दोदो हाथ करने हैं, पाकिस्तान की समस्या हमारे सामने खड़ी है? नहीं, पहले देख चीज मैं सही कर दूँगो, धिरेंद पुंदीर ने दो तिन बार कहा कि शपत ग्राण नहीं लिया, शपत ग्राण तो कल हो चुका है, कारे भार नहीं ग्राण किया होगा मत्रियों है, वो एक तुटी उनसे गल्ती से हो गई, दूसरा जो आपने प्रश पुलिस सेवा के अधिखारी होते हैं, वो जब नहीं से बनते हैं, शिवशंकर में नन्थे मनमोंसिं के टाइम में, एमके नारानन के बाद, तो वो एक ग्लोबल विजन और ग्लोबल जो संबन्ध है अंतरास्टी है, उनके बारे में उनकी समझ दूसरे तरह की होती है, ले अभी डोकलाम का मुद्दा था, उसके अभी खबर आई थी कि सिक्किम तक उन्होंने और निर्वान कर लिये हैं, जबकि चीन में खुद जैशंकर जी राज़ूत रह चुके हैं, अमरीका के साथ बहुत सारे ऐसे इशूज हैं, टरंप की पॉलिशी को लेकर के भारत के हित प्रभावित होते हैं, फिर एनस्जी में जो है आपको अभी जगे नहीं मिली है, वो आपको लेना है, स्यूद रास्थां की सुरक्षा परिशन में इस्थाई सदस्ता का मसला है, वहां पर आपको अपना केस प्रिप्लीट करना है, बहुत सारे ग्लोबल इशूज हैं, जि एक बड़ी अच्छी सिनर्जी बन सकती है दोनों की, और दोनों जो की ब्यूरोक्रेटिक बैग्राउंड के हैं, तो जो तमाम फाइलों के जो पेच होते हैं, जो नौकरशाही के, उसको बेटर तरीके समझ सकते हैं. एक बिरोक्राट को विदेश मंतरा ले देकर, क्या संकेत आज प्रथमते रनेंद मोदी दे रहे हैं? जो डील करते थे, तो मोदी जी के रहने एक ओवर आर्किंग इंफ्लूएंस होता है, वो खास करके जब सिंगल लीडर्शिप का जो फ्रेमवर्क होता है, उसमें अगर काम करते हैं, लियाजा, ये सारी चीज़, मालनी जे क्रिसी है, फसल, बीमा, योजदा भी मोदी जी का का कंसेप्ट है, आपको सिर्फ इंप्लिमेंट करना है, तो इंप्लिमेंटर बहुत अच्छे रहे, विज़शा, ये आपके फॉरें मिनिस्टर, जो बने है ना फॉरें मिनिस्टर, जैशंकर, इसलिए आप देखेंगे कि मोदी जी को इस समय फॉरें में इंप्लिमेंटर चाहिए, जो निगोशियेट भी करें तो सेकेंडरी टर्शेरी लेविल पर करें, प्राइमरी लेविल पर बहुत ये करेंगे ही, उसी तरह फाइनेंस है, फाइनेंस में जो बेसिक आज चैलेंज क्या होगा, चैलेंज सिर्फ ये है, सिता रवन के पास, कि GST ऐसे कॉंप्ल काफी नीचे आ गया था, और वो ग्लोबल उसकी वज़े से नहीं वाता, तो मेरे ख्याल से ये सारी दिखते हैं, वो सिता, सिता रमन को मैं बता दू कि जैनियू से ये एकोनामिक्स में, में हैं, उनका प्येश्डी ओरेंट्रेट पे हैं, मैं अभी यही सवाल दरे सर प्र प्रफिसर कौशल, हम टुकडे-टुकडे गैंग की बात कर रहे थे, लेकिन मोधी सरकार के दो एहम मंत्री जैनियू से आते हैं, निर्मला सितारमन और जैशंकर और इनके हस्बेंट बहुत अच्छे एकोनामिस्ट है, लंदन स्कूल और इकोनामिक्स से, जो की कॉंग्रेस बैग्राउंड के हैं जी अब लोग से ये उसी समय थे जैनियू में, खासकर निर्मला सितारमन, जब मैं भी जात जैनियू में कॉशन विशा जी, अब सवाल ये है, कि जिस जैनियू के तथाकते तोर पर कल्चर को लेकर एक बड़ा विवाद पूरे देश्मर में हुआ, उसी जैनियू के दो प्रड़क्ट आज मोधी सरकार में नहीं हैं, बलकि ड्राइविंग फोर्सेज हैं कॉशन साब इसे जैनियू का कोई कट नहीं पड़े, कोई कहीं से पड़े, लेकिन ये सही है कि सीता रमन जी एकनोमिक्स बैक्ग्राउंड की है, उनको एकनोमिक्स के सूतर, उनको पता है, उन्होंने रक्षा मंत्राले में एक अच्छा काम किया था, और आपने जो बात ये कही, कि मां इनको की समस्या हो, जो तमाम आप सही शुरुता ये, को जमीन पर दिखना चाहिए, जैने मं इक बात मां हो, ऑड़े. सब्सक्राइब करते हैं तो मैं पर अगरवाल हम लगातार अपने आपको अंतरश्ट्र इस्तर पर खास करके वित्यच्छत्र में अगर देखें तो बड़े पैमाने पर आगे रखने की कोशिश करते रहे हैं लेकिन हम अगर आंतरिक समस्याओं से ही नहीं उबर पा रहे हैं तो हम आगे क्या बढ़ेंगे आपने बताया है कि बैंकों के पास पैसा है लोन देने के लिए बैंक तयार नहीं है इंडस्ट्री ठप पड़ती दिखाई दे रही हैं जी एसटी के मामले पर स्थिती अभी भी ठीक ठाक नहीं अभी भी हमारे पास पाँच लेड़ छे लेड़ जी स्थी के आधार बंते दिखाई धिए रहे हैं डी oldest का का ओड़ अजडार के दे GDP growth rate 7.2, 7.3% है, wish में सबसे ज़्यादा है, जो FDI inflow हमारे आ रहे हैं, प्रती मास करीबन 6 billion dollars का inflow हर महीने आ रहा है, जो wish में कहीं पे भी नहीं हो, वो grow किया है, हर साल प्रती साल grow किया है, जो हमारे fiscal deficit position है, वो हमारी control में है, inflation control में है, यह जो चीजें देखते वे हम देखें हैं, जो कुछ सरकार ने कदम उठाए पिछले एक डेट साल में, जहां बैंकों को रोका गया, NPS को करने को रोका गया, तो naturally industry पे impact आना ही था, because जो industry पिछले 10, 15, 20, 40 साल में grow कर रही थी, वो इस तरह के से grow कर रही थी, कि लोगों का पैसा, आपको, मेरा जो taxpayer पैसा था, वो 16,00,00 करोड के करीबन waiver RBI ने दिया है, अलग अलग कंपनियों को, जो NPS बन चुके थे, तो उसके ओपर रोक जो लगाई, सिरफ इसी में नहीं क्रिशी में भी हमें देखा रही थी, जो है, dispersements हो रही थी ऐसे ही, बिना किसी बात की, जिसको जुरूत था, उसको नहीं मिल जाएगा, अब वो जो निकल की आना है, अब इनको देखना है कि किस तरीके से हम इसको लिक्विडी भी, ट्रीडी भी बढ़ाएं, पर वो NPS की तरफ न जाए, वो प्रोग्रेस की तरफ जाएए, इसी सवाल को एक अलग परीद्रिश में आपके सामने रखों, जफर भाई राष्ट्रवाद के मुद्दे पर आज इस चनाओ को बड़े पैमाने पर सामने रखा गया, और लोगों ने एक राष्ट्रे भूमिका और राष्ट्रे भावना के आधार पर मोदी सरकार को दुबारा मौका दिया है, राष्ट्रवाद को परिवाशित करने के साथ साथ आ आप कहते हैं, ट्रेन चलाने से पहले पट्री भीचानी पड़ती है, पट्री हर तरह जैसे प्रोफेसर साहब ने कहा कि जतना मैक्रो एक्रो एकॉनमिक पैरमीटर है, वो इंप्रूव है, जितना स्ट्रॉक्शल रिफार्म्स ले लिया, जितना इंप्रूर्टन मेजर लेन परिवारों के बच्चों को खासी मदद दी जाएगी जिन्होंने देश के नाम पर शहादत दी है नाशनल डिफेंस फंड के तहट चात वर्ती बढ़ाने जाने का फैस्टा लिया गया है शहीदों के बच्चों को इसका बड़ा फाइदा मिलेगा खास करके तब जो वो पढ़ाई की शित्र में आगे बढ़ेंगे यानि कि शहादत को बड़े पैमाने पर आज रखा जा रहा है सामने, सम्मान दिया जा रहा है उसे न सिर्फ सम्मान दिया जा रहा है बलकि उसे एक उचे ओधे पर रखकर ये बताया जा रहा है कि जो लोग देश के लिए शहादत देते हैं, उनके परिजानों का देखवाल करने का जिम्मा पूरे देश का होता है। रविकांट। राष्ट निर्मान के तरफ भी आगे बढ़ रहे हैं। ये साहता, 1962 में नेशनल डिफेंस फंड बनाया गया था, इसी की तहट कि बच्चों को एक मुष्ट पढ़ाई के लिए और उनके उसके लिए एक चात्वरती दी जाए। तो वो चात्वरती की राष्ट बढ़ा करके ये संदेश दिया गया है कि शहीदों के परिवारों की देख बाल करने की जिम्मेदारी जो भारत सरकार की है, वो और बेतर तरीके से निवाई है। बाई जारी रवी कांत माई साथ इस सकत में हुजूद है, रवी कांत चात्वरती में बरोरती के साथ साथ और क्या एहम फैसले सामने आ सकते हैं। रवी मैं आको बीच में रोक रहा हूँ, रवी ये देखे, प्रधामतरी नाइंद मोदी का पहला फैसला जिसके उपर शायद वो हस्ताक्षर कर रहे हैं, पहली फाइल की नोटिंग जो प्रधामतरी नाइंद मोदी की है, दफ्तर में दुबारा पहुचने के बाद, ये त रवी आप हैं हमार साथ? के साथ आप आए हैं, ठीक 20 घंटे के अंदर शपत लेने के बाद, पहला कैबिनेट मीटिंग है, एक बड़ा फैसला होना चाहिए था, जो आपने वायदे किये हैं, डबलिंग फार्मर्स इंकॉम को लेके, या बहुत सारे ऐसे वायदे हैं, आईउश मान, आपके पास इत तो आपके सेग्रेटरी फाइनेंस अगर ये जीओ से कर देता, इसमें कैबिनेट की जरुरत करता ही नहीं है, 2000 से 2000 से 2000 के अपने वही कह रहा हूं कि अब सिंबल पांच साल बाद इतने बड़े मैंडेट के बाद, अब सिंबल की जरुरत नहीं है, आप ज़रा उसको बनरे यमा साथ, न्यूज नेशन पर खबरे जारी ही